दोस्तों, यदि आपने साल 2024 में मैट्रिक की परीक्षा दिया है और यदि आप एक सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट में फेल हो चुके हैं तो ऐसे में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति आप सभी के लिए कंपार्टमेंट एग्जाम के लिए ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है शुरू कर दी गई है। मैं आपको इस वीडियो में पूरी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे कंपार्टमेंट एग्जाम का आप फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे फॉर्म को भरना है, कितना शुल्क आपको देने पड़ेंगे, तमाम जानकारी डिटेल में अगर आपको जानना है तो ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को कोशिश करिएगा कि अपने उन दोस्तों के साथ शेयर करें जो एक या दो सब्जेक्ट में फेल है, वो अपना साल बर्बाद नहीं करना चाहते हैं, इसी साल वो पास होना चाहते हैं तो इसका फॉर्म भरकर वो पास हो सकते हैं। आइए स्क्रीन पर चलते हैं, डिटेल जानकारी आपको समझाते हैं।
मैट्रिक परी Bihar board matric compartment परीक्षा का फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपको इसका फॉर्म डाउनलोड करना होगा। ये फॉर्म डाउनलोड करने का जो लिंक है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दिया है। यहाँ पर पूरी जानकारी पेमेंट के रिगार्डिंग भी आपको बताई गई है, आप आकर यहाँ से समझ सकते हैं। और इम्पोर्टेंट लिंक में डायरेक्ट आपको लिंक दिए गए जिस पर क्लिक करेंगे फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर कर पहले कुछ जानकारी बताते हैं, फिर आगे मैं फॉर्म कैसे भरना है उसकी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताऊंगा। यह ऑफिशियल नोटिफिकेशन बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जारी किया गया है, क्योंकि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति इस वर्ष क्या है कि विशेष परीक्षा का भी आयोजन कर रही है और कंपार्टमेंट परीक्षा का भी आयोजन कर रही है। दोनों का फॉर्म भरने की जो प्रक्रिया है सामान्य होने वाली है और समान तिथि से ही आपकी आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट है। जैसे इसका ऑनलाइन जो स्टार्ट किए गए हैं 3 अप्रैल 2024 से लेकर 9 अप्रैल 2024 के बीच में आप सभी ऑनलाइन माध्यम से इसका परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन ये ध्यान रखिएगा, आप खुद से ऑनलाइन नहीं कर सकते हैं। ऑनलाइन आपके विद्यालय के जो भी प्रधान होंगे उनके द्वारा ऑनलाइन किया जाएगा। बाकी आपको ये फॉर्म भी आप चाहे तो ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं, अन्यथा आप अपने स्कूल से भी इस फॉर्म को प्राप्त कर सकते हैं। और इस फॉर्म में क्या-क्या भरनी है उसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी बता रहा हूँ। जैसे देखिए यहाँ पर बताए गए हैं कि कौन से फॉर्म किन को भरना है उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दिए गए हैं। जैसे देखिए कंपार्टमेंट परीक्षा का फॉर्म उन बच्चों को भरना है जो एक विषय या दो विषय में वो फेल कर गए हैं, वो चाहते हैं इसी वर्ष पास होना, तो आप कंपार्टमेंट का फॉर्म भर दीजिए। यहाँ पर एक विशेष परीक्षा आपको देखने को मिल रहा है। विशेष परीक्षा में वैसे बच्चे शामिल हो सकते हैं जिन्होंने परीक्षा फॉर्म तो भरा था, या ऐसा हो सकता है कि जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करवाया था परीक्षा फॉर्म नहीं भरा था, तो वो बच्चे भी शामिल हो जाएंगे। मतलब फॉर्म भरा था आपने परीक्षा में नहीं बैठा तो विशेष परीक्षा में बैठ सकते हैं, फॉर्म नहीं भर पाया था फिर भी आप विशेष परीक्षा में बैठ सकते हैं। और तीसरा, वैसे बच्चे जो एक या दो सब्जेक्ट में एब्सेंट कर गए थे वो विशेष परीक्षा में बैठ सकता है। चौथा, वैसे कैंडिडेट हो सकते हैं जो परीक्षा देने तो गए लेकिन एक दो मिनट के कारण उनका गेट बंद हो चुका है, तो वो बच्चे जो है विशेष परीक्षा में शामिल होकर इसी साल पास हो सकते हैं। तो ये पूरी जानकारी आपको यहाँ पर बताई गई है। नीचे देख लीजिए इनमें कितना शुल्क आपको देना है वो बताया गया है। जैसे ऑनलाइन जो परीक्षा आवेदन शुल्क है वो सामान्य कैटेगरी के लिए सत्तर रुपया है, S C S T E B C B C one के लिए भी सत्तर रुपया है। कुल मिलाकर यहाँ पर जो पेमेंट आपको लगेगा सामान्य श्रेणी से अगर आप होंगे तो एक हज़ार दस रुपया, कोई S C S T E B C B C वाले होंगे तो आठ सौ पंचानवे रुपये इनको देना पड़ेगा। बाकी तीस रुपये अतिरिक्त शुल्क जो है आपके विद्यालय के जो प्रधान होंगे उनको देना है, क्योंकि उनके द्वारा ही आपको फॉर्म डाउनलोड कर कर भी दिए जा रहे हैं और फॉर्म को आवेदन वो ऑनलाइन करेंगे तो ये तीस रुपये एक्स्ट्रा शुल्क उनको देना है। तो ये पूरी जानकारी था। आइए समझते हैं इसका फॉर्म जो है आप कैसे भरेंगे। फॉर्म डाउनलोड जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये फॉर्म आएगा, जिसमें क्लियर बताया गया है कि फॉर्म जब भी भरे तो केवल अंग्रेजी के जो बड़े अक्षर होते हैं उसी में आपको भरना है। एक जो आपका अंक होता है या एक लेटर जो है एक ही बॉक्स में भरना है। जैसा आपका जो भी B S B unique I D होगा, मान लीजिए एक है तो एक इस बॉक्स में, दो है तो दो इस बॉक्स में, तीन है तो तीन इस बॉक्स में, इस प्रकार लिखे। बॉक्स से बाहर या बॉक्स के साइड में ये सब टचअप नहीं होना चाहिए। आपके जो भी स्कूल का कोड होगा वो डालेंगे। जैसे किसी का स्कूल को कोड मान लीजिए one two three four five है, तो इस प्रकार एक अंक एक बॉक्स में लिखना है। ये डेमो मैं बता रहा हूँ, आपका जो एक्चुअल जानकारी होगा वही भरिएगा। आपका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर होगा एक अंक एक बॉक्स में इस प्रकार आप लिखेंगे। बाकी जहाँ पर इस प्रकार होगा माइनस वाला तो वो यहाँ पर आएगा, उसके बाद वाला अंक यहाँ पर लिखेंगे, फिर ये यहाँ रहेगा, उसके बाद यहाँ पर आपको डालना है। आपका जो भी स्कूल का नाम है इंग्लिश में आपको लिखना है, तो ध्यान ये रखिएगा। तो मान लीजिए आपका स्कूल का नाम सपोज करिए एम के स्कूल है, तो यहाँ पर क्या करना है, एम इस बॉक्स में, के इस बॉक्स में, और यहाँ पर एक बॉक्स छोड़कर यहाँ से क्या करेंगे स्कूल लिख दीजिएगा। बाकी जो भी एड्रेस होगा आप यहाँ पर बताएंगे और नीचे भी आपको बॉक्स दिए गए इसमें भी आप बता सकते हैं। आपका जो भी नाम होगा इंग्लिश में लिखना है। जैसे राम नाम है तो आपको आर इस बॉक्स में, ए इस बॉक्स में, एम इस बॉक्स में, अच्छे से बड़े अक्षरों में उपयोग आप करेंगे। बाकी यहाँ पर एक जो है कलरफुल रंगीन जो फोटो होता है उसको आपको चिपकाना है और नीचे में अपना साइन कर देना है। पिताजी का जो भी नाम होगा यहाँ पर इंग्लिश में आपको लिखना है। फिर आपका जो जेंडर होगा, जैसे लड़का है तो मेल के सामने टिक करे, लड़की है तो फीमेल के सामने आप टिक कर दीजिएगा। सात नंबर में आपसे कैटेगरी पूछी गई है, जैसे अगर आप जनरल वाले होंगे तो जनरल के सामने टिक करें, ईबीसी वाले है, बीसी वाले है, एस सी एस टी है, आप जो भी है अपने कैटेगरी के सामने इस प्रकार टिक कर दीजिएगा। कोई दिव्यांग है तो यहाँ पर एस करेगा, अन्यथा नो वाले विकल्प पर टिक कर देगा। आ, बाकी यहाँ पर बोला गया है कि अगर आपको देखने सुनने में जो परेशानी होती है दिव्यांग वालों के लिए है, अगर है तो आप दे, अन्यथा नो वाले विकल्प पर टिक कर दे।
बाकी मोबाइल नंबर देना है, जो भी नंबर आपके पास होगा नंबर आपको यहाँ पर उपलब्ध करानी है, ईमेल आईडी देना है, क्योंकि यहाँ पर कंपलसरी लगाया गया है। कंपलसरी का मतलब है कि वो जानकारी आपको देना जरूरी है, छोड़ नहीं सकते हैं। बारह नंबर में बोला गया है कि आपका जो भी आधार नंबर है आप यहाँ पर फिल करेंगे। जैसे मान लीजिए वन टू थ्री फोर जो भी है यहाँ पर आप लिखेंगे। और यहाँ पर इन्होंने एक लाइन लिखा है, देखिए तेरह नंबर जो कॉलम है, यदि अभ्यर्थी आधार नंबर अगर यहाँ पर आवंटित नहीं हुआ है, मतलब नहीं बना है, तो अभ्यर्थी को क्या है कि तेरह नंबर कॉलम में उनको घोषणा देना होगा ये कि हमारे पास आधार नंबर नहीं है। जो बच्चा यहाँ पर अगर आधार नंबर फिल कर देता है तो आपको तेरह नंबर कॉलम में यहाँ पर साइन नहीं करना है, ये ध्यान रखिएगा। मैक्सिमम बच्चा यहाँ पर गलती कर देता है, आधार नंबर भी दे देता है, यहाँ पर साइन भी कर देता है। आधार नंबर जो नहीं यहाँ पर देंगे उनको यहाँ पर साइन करना है, जो आधार नंबर यहाँ पर दे रहे हैं उनको यहाँ पर साइन नहीं करना है, ये ध्यान आपको रखना है। बाकी नीचे आएंगे, स्टूडेंट की जो कैटेगरी है आपको यहाँ पर कंपार्टमेंट आपको चयन करना होगा। कंपार्टमेंट जो परीक्षा में जो शामिल होंगे जो बच्चा, उनके पास पूर्व में जो एडमिट कार्ड होंगे उसमें जो भी रोल कोड दिए गए होंगे, रोल कोड यहाँ पर बताएंगे, रोल नंबर बताएंगे। और जो पिछले साल आपने एग्जाम में बैठा था वो कब बैठा था, 2024 में बैठा था, तो 2024 यहाँ पर बताएंगे। जो प्रीवियस एग्जाम का ईयर होगा वो आप यहाँ पर बताएंगे। बाकी यहाँ पर बताना है कि जो बच्चा कंपार्टमेंट में शामिल होना चाहते हैं वो अधिकतम दो विषय को ही यहाँ पर आप चुन सकते हैं। अगर मान लीजिए आपका एक्स्ट्रा में है तो इच्छुक वाला जो एक्स्ट्रा वाला सब्जेक्ट है एक्स्ट्रा वाला आप चुनेंगे, लेकिन मेन सब्जेक्ट आपका दो ही होना चाहिए। तो अगर जो भी सब्जेक्ट में आप फेल कर गए हैं उसका एग्जाम देना चाहते हैं उसको यहाँ से टिक कर दीजिएगा इस प्रकार। बाकी नीचे आना है, यहाँ पर आ, बोले गए हैं, आ, नीचे जब आप आएंगे किसी का अगर वेबसाइट अगर कोई कोर्स होगा इसमें से तो यहाँ पर बताएंगे। बाकी 18 नंबर में आपसे एड्रेस पूछा गया, तो एड्रेस में जैसे आपकी जो विलेज होगा वी आई डबल एल कर कर आप स्लैश लगाकर विलेज लिख सकते हैं, पी ओ कर कर पोस्ट ऑफिस बता सकते हैं, पी एस कर कर पुलिस स्टेशन यहाँ पर बता सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट आप बता सकते हैं। इस प्रकार आपको बताना है। पिन कोड जो भी होगा यहाँ पर आपको पिन कोड देनी है। नीचे आना है, घोषणा देना है। तो घोषणा में देखिए बताया गया है कि आपको सबसे पहले स्टूडेंट का जो सिग्नेचर है वो आप हिंदी में देंगे, आपका जो इंग्लिश सिग्नेचर है वो देंगे, आपके गार्जियन जो भी होंगे उनका सिग्नेचर यहाँ पर कराना है, और आपके स्कूल के जो प्रिंसिपल होंगे उनका यहाँ पर साइन और मोहर यहाँ पर लगने वाला है, ये ध्यान रखिएगा। इस प्रकार आपका जो फॉर्म है वो भराएगा। अब इसके साथ लगाना क्या क्या है, तो आपका जो एडमिट कार्ड है इस फॉर्म को लेना है, आपके पास आधार कार्ड होगा वो आधार कार्ड लेंगे, इसके अलावा अपना पासपोर्ट साइज फोटो रखेंगे। ये दो, जो दस्तावेज है इसको ले जाकर आप अपने स्कूल में तीन तारीख से लेकर नौ तारीख के बीच में वहाँ जाकर आप फॉर्म वहाँ से भी ले सकते हैं या डाउनलोड कर कर प्रिंट करवा कर एक बार भरकर प्रैक्टिस कर लीजिएगा, फिर जाकर स्कूल में फॉर्म भरकर आप वहाँ पर जमा कर दीजिएगा। बाकी जो भी प्रक्रिया है वो आपके स्कूल के द्वारा ऑनलाइन कर दिया जाएगा, आप खुद से ऑनलाइन नहीं कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपने समझा होगा, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देंगे।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको स्टेप बाय स्टेप सभी प्रोसेस बताया कि किस प्रकार आप कंपार्टमेंट परीक्षा का जो फॉर्म है आप फिल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको पूरी जानकारी मिली होगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।